maa katyayni की कथा का संपूर्ण विवरण ब्रह्मदत्त। maa katyayni, maa katyayni ब्रह्मदत्त, maa katyayni महिषासुर के वध के लिए हुआ था देवी का जन्म। एक कथा के अनुसार कत नामक एक प्रसिद्ध महर्षि थे। उनके पुत्र ऋषि कात्य हुए। इन्हीं कात्य के गोत्र में विश्व प्रसिद्ध महर्षि कात्यायन उत्पन्न हुए थे। इन्होंने भगवती पराम्बा की उपासना करते हुए बहुत वर्षों तक बड़ी कठिन तपस्या की थी। उनकी इच्छा थी मां भगवती उनके घर पुत्री के रूप में जन्म ले। मां भगवती ने उनकी यह प्रार्थना स्वीकार कर ली। कुछ समय पश्चात जब दानव महिषासुर का अत्याचार पृथ्वी पर बढ़ गया तब भगवान ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों ने अपने अपने तेज का अंश देकर महिषासुर के विनाश के लिए एक देवी को उत्पन्न किया। महर्षि कात्यायन ने सर्वप्रथम इनकी पूजा की। इसी कारण से यह कात्यायनी कहलाए। रुक्मणी ने भी की थी इनकी पूजा। कहा जाता है कि माता महर्षि कात्यायन के वहां पुत्री रूप में उत्पन्न हुई थी। जन्म लेकर शुक्ल की सप्तमी, अष्टमी तथा नवमी तक तीन दिन इन्होंने कात्यायन ऋषि की पूजा ग्रहण कर दशमी को महिषासुर का वध किया था। maa katyayni अमोघ फलदायिनी है। भगवान कृष्ण को पति रूप में पाने के लिए रुक्मणी ने और ब्रज की गोपियों ने इन्हीं की पूजा कालिंदी यमुना के तट पर की थी। ये ब्रजमंडल की अधिष्ठात्री देवी के रूप में प्रतिष्ठित हैं। मनोवांछित वर की प्राप्ति। इसके अतिरिक्त जिन कन्याओं के विवाह में देरी हो रही हो उन्हें नवरात्रि में माता कात्यायनी के ओम कात्यायनी महामाय महायोगिन्यधीश्वरी नंदगोपसुतम देवी।